हेलो दोस्तों, आपका Rana Classes में फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप लोग जो खासकर तिरसठ बी प्री पास कर चुके हैं, उनके लिए मेंस का फॉर्म आ चुका है और आज साठवीं से बासठवीं का मेंस का रिजल्ट भी आ सकता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये प्रश्न डाला है बीपीएससी और जेपीएससी जिनकी परीक्षा भी दिसंबर या जनवरी जो भी संभावना है वो बन रही है, तो उसमें उसके लिए प्रश्न लाया हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूले। तो प्रश्न है, भारत द्वारा सतत विकास, जिसको इंग्लिश में सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी कहते हैं, के लक्ष्यों को प्राप्त करने के प्रयास का वर्णन करें। तो भारत के द्वारा इसके प्राप्त करने के सस्टेनेबल डेवलपमेंट का प्रयास का वर्णन पहले जानेंगे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट है क्या, इसका क्या लक्ष्य है, इसका कितना दूर तक किया है, क्या करना है। तो शुरू करते हैं इसके जवाब। तो सतत विकास से हमारा अभिप्राय ऐसे विकास से है जो हमारी भावी पीढ़ियों की अपनी ज़रूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकताएं पूरी करे। तो मतलब क्या हो गया कि सिर्फ अपने बारे में चिंता नहीं करने, अपने जो डेवलपमेंट कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि पूरा पॉल्यूशन फैला दें और बाद में जाकर नुकसान पहुँचे। तो इस तरह का विकास बिल्कुल नहीं करना है। भावी पीढ़ियों को भी अपनी ज़रूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकताएँ पूरी करें। भारतीयों के लिए पर्यावरण संरक्षण जो सतत विकास का अभिन्न अंग है, कोई नई अवधारणा नहीं है। भारत में प्रकृति और वन्य जीवों का संरक्षण अगाध आस्था की बात है जो हमारे दैनिक जीवन में प्रतिबिंबित होता है और पौराणिक कथाओं, लोक कथाओं, धर्मों, कलाओं और संस्कृति में वर्णित है। तो हमारे यहाँ ऐसे भी आप पौराणिक कथा हों, चाहे लोक कथा या धर्मों, कलाओं और संस्कृति में भी वर्णन है कि वन्य जीवों का संरक्षण, भारत में प्रकृति का चर्चा अगाध उस पर है जो कि आस्था है, क्योंकि बहुत सारे जो यहाँ तो वनों को पूजा भी जाता है। तो अब transforming our the world the 2030 agenda for sustainable development के संकल्प को, इसमें सत्रह लक्ष्य थे, जिसे सतत विकास के लक्ष्य के नाम से भी जाना जाता है। भारत सहित एक सौ तिरानवे देशों ने सितंबर 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की उच्च स्तरीय पूर्ण बैठक में स्वीकार किया गया था। इसे 1 जनवरी 2016 को लागू किया गया था। तो ये अगर ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो और इसकी चर्चा न करें तो नंबर नंबर काटने की संभावना काफ़ी रहेगी, क्योंकि ये बहुत ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो हाल के वर्षों का सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य था। तो क्या था, द 2030 agenda for sustainable development का संकल्प था, जिसमें कितने देश ने भाग लिया था, एक सौ तिरानवे देश ने। संयुक्त राष्ट्र महासभा के उच्च स्तरीय में पूर्ण बैठक में इसको स्वीकार किया गया था और 1 जनवरी 2016 को ये जो कि लागू किया गया था। तो सतत विकास के लक्ष्यों में क्या क्या है, तो सबके लिए समान है जो कि न्याय संगत, सुरक्षित, शांतिपूर्ण, समृद्धि और रहने योग्य विश्व का निर्माण करना और विकास के तीनों पहलुओं अर्थात सामाजिक समावेश, आर्थिक विकास और पर्यावरण संरक्षण को व्यापक रूप में समाविष्ट करना है। तो पहले तो इससे पहले क्या था, तो सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य के बाद जो 2000 2015 के लिए था, निर्धारित किए गए थे। विकसित इन नए लक्ष्यों का उद्देश्य विकास के अधूरे कार्य को पूरा करना और ऐसे विश्व की संकल्पना को मूर्त रूप देना जिसके कम चुनौतियों और अधिक आशाएँ हों। तो पहले जो क्या था कि 2000 से 2015 का बीच में था सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य था, उसके बाद आ गया आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो सत्रह ठो थे, उसको भी आप सत्रह दो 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 हज़ार तीस तक पूरा करने का लक्ष्य है इसको। उसके बाद हम पृथ्वी को माता मानते हैं और सतत विकास सदैव हमारे दर्शन और विचारधारा का मूल सिद्धांत रहा है। निश्चित ही और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अनेक मोर्चों पर कार्य करते हुए हमें महात्मा गांधी की याद आती है, जिन्होंने हमें चेतावनी दी थी कि धरती प्रत्येक व्यक्ति की आवश्यकताएँ को तो पूरा कर सकती है, पर प्रत्येक व्यक्ति के लालच को नहीं। तो जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, वनों के अंधाधुंध कटाई और पर्यावरण काफ़ी बिगड़ रहा है। बहुत मिट्टी का पर्दन से लेकर बरसात अनियमित हो गई है, मानसून भी अनियमित हो गया है। तो तो महात्मा गांधी का ये वो चेतावनी दिया था कि, चेतावनी दिए थे कि धरती पर प्रत्येक व्यक्ति की आवश्यकता पूरा कर सकती है, प्रत्येक व्यक्ति के लालच को नहीं। भारत लंबे अरसे से सतत विकास के पथ पर आगे बढ़ने का प्रयास कर रहा है और इसके मूलभूत सिद्धांतों को अपनी विभिन्न विकास नीतियों में शामिल करता आ रहा है। बहुत सारे नीतियों में जो कि उस, इसको ध्यान में रखा जा रहा है सतत विकास को। हाल के विश्वव्यापी आर्थिक संकट के बावजूद विकास की अच्छी दर बनाए रखने में हम सफल रहे हैं। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने सबसे निर्धन वर्ग के कल्याण को प्रमुखता दी है। इसलिए 2030 के हमारे सतत विकास एजेंडे में निर्धनता को पूर्णतः समाप्त करने का लक्ष्य न केवल हमारा नैतिक दायित्व है, बल्कि शांतिपूर्ण, न्यायप्रिय और चिरस्थायी विश्व को सुनिश्चित करने के लिए जरूरी है। तो ये हो गया आपको 2030 तक है जो कि उस निर्धनता को पूरी तरह समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। शांतिपूर्ण, न्यायपूर्ण और चिरस्थायी विश्व को सुनिश्चित करने के लिए भी ये जरूरी है। उसके बाद है भारत के विकास संबंधी अनेक लक्ष्यों को सतत विकास लक्ष्यों में शामिल किया गया है। तो ये जो सरकार है, हमारी सरकार द्वारा कार्यान्वित किए गए अनेक कार्यक्रम सतत विकास के लक्ष्यों के जैसे होंगे मेक इन इंडिया, स्वच्छ भारत अभियान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और शहरी दोनों, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, डिजिटल इंडिया, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, स्किल इंडिया और प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना शामिल है। इसके अलावा अधिक बजट आवंटनों से बुनियादी सुविधाओं के विकास और गरीबी समाप्त करने से जुड़े कार्यक्रम को बढ़ावा दिया जा रहा है।
सतत विकास के लक्ष्यों को विकास नीतियों में शामिल करने के लिए हम अनेक मोर्चों पर कार्य कर रहे हैं ताकि पर्यावरण और हमारी पृथ्वी के अनुकूल एक बेहतर जीवन जीने के हमारे देशवासियों की वैध इच्छाओं को पूरा किया जा सके। केंद्र सरकार ने सतत विकास के कार्यान्वयन पर निगरानी रखने तथा इसके समन्वय की ज़िम्मेदारी किसको सौंपी है? तो नीति आयोग को सौंपी। तो ये इम्पोर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है सभी में कि जो सतत विकास के लक्ष्यों का कार्यान्वयन और निगरानी रखने की जिम्मेदारी किसको दी है? तो नीति आयोग को दी है। सांख्यिकी और कार्यान्वयन कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय को संबंधित राष्ट्रीय संकेतक तैयार करने का कार्य सौंपा गया है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद द्वारा प्रस्तावित संकेतकों की वैश्विक सूची से उन संकेतकों की पहचान करना है जो हमारे राष्ट्रीय संकेतक ढांचे के लिए अपनाए जा सकते हैं। वास्तव में एक मील का एक पत्थर है। तो हमारे संघीय ढांचे में सतत विकास लक्ष्यों की संपूर्ण सफलता में राज्यों की भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा नहीं कि सिर्फ़ सेंट्रल चाहेगा तो ये सतत विकास का लक्ष्य पूरा होगा, राज्यों की भी भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका। राज्यों में विभिन्न राज्य स्तरीय विकास योजनाएँ कार्यान्वित की जा रही। इन योजनाओं का सतत विकास लक्ष्यों के साथ तालमेल होना चाहिए। केंद्र और राज्य सरकारों को सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन में आने वाली विभिन्न चुनौतियों का मुकाबला करने के लिए दोनों को मिलकर है जो कि काम करने की आवश्यकता है। फिर सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन को सुविधाजनक बनाने के लिए भारतीय संसद विभिन्न हितधारकों के साथ गहन विचार विमर्श कर रही, जैसे अध्यक्षीय शोध कदम एसआरआई, जो हाल ही में स्थापित किया गया एक मंच है। सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर हमारे सांसदों द्वारा क्षेत्र के विशेषज्ञों के साथ विचार विमर्श को सुविधाजनक बनाता है। इसके अलावा नीति आयोग ने अन्य संगठनों के सहयोग से विशेष सतत विकास लक्ष्यों पर राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर परामर्श श्रृंखलाएँ आयोजित की है, ताकि विशेषज्ञों, विद्वानों, संस्थाओं, सिविल सोसाइटी, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और केंद्रीय मंत्रालय सहित राज्यों और अन्य हितधारकों के साथ गहन विचार विमर्श किया जा सके। भारत सरकार द्वारा न्यूयॉर्क में जुलाई 2017 में आयोजित होने वाले उच्च स्तरीय राजनीतिक मंच एच एल पी एफ पर अपनी पहली स्वैच्छिक राष्ट्रीय समीक्षा बी एन आर प्रस्तुत करने हेतु निर्णय लिया गया। निर्णय इसका उदाहरण है कि भारत सतत विकास लक्ष्यों के सफल कार्यान्वयन को कितना महत्व दे रहा है। पर्यावरण को संरक्षित रखते हुए संपूर्ण विकास हेतु लोगों की आकांक्षाएँ पूरी करने के लिए राष्ट्रीय एवं राज्य तथा स्थानीय स्तर पर प्रत्येक व्यक्ति और संस्था द्वारा अधिक प्रयास करने की आवश्यकता है। तो ये हो गए आपको भारत द्वारा सतत विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने के प्रयासों का वर्णन। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। ये जो क्वेश्चन है ऐसा नहीं कि सिर्फ तिरसठवीं BPSC/JPSC MAINS या जे सिक्स JPSC MAINS के लिए, दोनों के लिए, और जो अदर स्टेट के हैं या पी पी सी एस के लिए हैं उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो इसी के साथ धन्यवाद।